दोस्तों अगर आप एक तेराक हैं तो आपके लिए ये काफी अच्छी बात है। जहां आप अगर कहीं घूमने जाते हैं तो सबसे पहले बीच का मज़ा लेने नहीं बूलते। उस समुद्र में गोता लगाना नहीं भूलते जिसमें आपको तैर कर अच्छा लगता हो। लेकिन दुरभग्ये से हमने से कुछ लोग ये उमीद नहीं करते हैं कि पानी के इन निकायों में क्या है। कुछ में साफ होते हैं अन्य शार्क और अन्य अभी भी घातक जहर हैं जो आपको सेकिंडों में मार सकते हैं। लेकिन आज हम आपको दुनिया के कुछ ऐसे समुद्र तट के बारे में बताएंगे जिसमें आप तैरना तो दूर की बात उसमें नाम से ही काम उठेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को अंतक देखें और बाद में ये ना कहें कि हमने आपको चेतावनी नहीं दी थी। नमबर एक उबलती जील डॉमेनिका में उबलती जील तैरने के लिए सबसे खतरनाक जगाओं में से एक है। जो चीज इस जगा को खतरनाक बनाती है वो है इसकी सतहे के नीचे डाटने वाली गर्म मैगमा की मौजूद्गी। ये मैगमा पानी को कुथनांग के तापमान पहुचाने के लिए प्रेरित करता है जिससे सच मुझ जील उबल जाती है तो अगर आपने कभी अपने आपको उबलते गर्म पानी से जुलसाया है तो आप उस दर्थ को जान पाएंगे जो इस जील का कारण होगा हाला कि इसमें कुछी शणों के बाद आपका पूरा शरी है कि यदि आप चाहें तो आप सीधे नीचे की ओर देख सकते हैं जील इस मायने में भी ठंडी है कि इसके नीचे सुरंगों और गुफाएं भी बनी है जो आपको उन गहराईयों का पता लगाने में सक्षम बनाती है लेकिन परियाप सुंदर्ता के साथ खत्रा भी आता है दूसरे शब्दों में कहें तो बहुत सा लोग घहराई में उतरेंगे और कभी बाहर नहीं आएंगे पानी के भीतर सुरंगों को नेविगेट करने की चुनौती उनकी अपेक्षा से अधिक है और जब तक बहुत देर होचकी होती है तब तक उन्हें इसका एहसास नहीं हो सबसे खतरनाक जानवर हों लेकिन वो आपको मारने की सबसे अधिक संभावना रखते हैं उधारन के लिए उत्तरी अफ्रीकी नील नदी में प्रती वर्ष लगभग 100 मगरमचों के हमले होते हैं जब शार के हमलों से तुलना की जाती है जो कि प्रती वर्ष औसतन 16 हमले होत और यहां तक की भयानक धूप की कालिमा का स्थान है लेकिन वो कभी-कभी शक्तिशाली चीर जुआर के हर भी होते हैं इस समुद्र तट पर विशेश रूप से हनाकप या समुद्र तट असी मोतों जैसा कुछ हो चुका है यह विचार करने वाली बात है कि क्या आपकी यो नहीं दी जाएगी इसके कई कारण है जील का अधिकांश भाग छोड़े गए मास मल और अन्य घ्रिनिक चीजों का विशे रहा है समय के साथ ये सामान इस जील में मौझूद बुलबुले के लिए जाहिर तोर पर शाय होने लगा साथ ही जील इतनी जहरीली हो गई है कि इस